आमादमी पार्टी के सांसर संजेश सिंग बुद्वार को शाह जापूर पहुंच रही यहां उन्होंने आमादमी पार्टी के पृत्याशी सुमन वर्मा के समर्थन में रोड शो कर वोट मांगे इसके बाद उन्होंने मीडिया से बात करते वे सीम यूघी आदित्यनात के बयान यूपी में सब चंगा पर निशानास था संजे सिंग ने कहा योग्या दित्यनाद्थ साबित करना चाहते हैं कि हम आपको कितना तहस नहस कर सकते हैं इसके बावजूद कहते हैं बुल्डोजर बाबा है उन्होंने सच्चाइसे रूबुरू होना चाहिए नौएडा से लेकर बरेली तक मंदिरों के आगे घरों को तोड़ा गया उन्हों उन्होंने कहा कि हम विश्व गुरू तो बनना चाहते हैं लेकिन नफरत की दुनिया पर कोई भी मुल्क आज तक आगे नहीं गया है सिर्फ महबत की दुनिया से आगे जाया जा सकता है उन्होंने कहा हिंदो धर्म का मिव कुटुम्बकम इसलिए पूरा विश्व हमारा परि कहा कि हमारी पार्टी ने एक साल पहले से ही नगर निकाय चुनाव की तैयारियं शुरू कर दी थी प्रमकमद्दे गिनाते हुए उन्होंने कहा कि हाउस टेक्स साफ वाटर टेक्स माफ और शेहर होगा साफ इस तरीके से दिल्ली एंसीडी में अभूत पुर्व कारे हुए ठीक उसी प्रकार का काम आपके शेहर में होगा आप सांसत ने कहा एक इंजन मोधी के पास है तो एक इंजन सीम योगी के पास है पियम मोधी का इंजन अडानी के लिए काम करता है आकाश में जहाज अडानी का जमीन पर एरपूर्ट अडानी का पाताल में कोईल अडानी का समुद्र में सीपोर्ट अडानी का पीम ने बिजली, पानी और गैस सब कुछ अपने गुजराती दोस्त अडानी को दे दिया उन्होंने कहा कि पीम मोधी का इंजन फेल हो चुका है उन्होंने जितने वादे देश से किये वह सब खोकले साबित हुए दोसरा इंजन सीम योगी का है, जिसमें 26,000 सरकार इसकुल बंध हो चुके है इस इंजन में करोना की महामारी के दारा तंस्ताओं में लाशे भीची मिली संधिय सिंग ने कहा कि इसी इंजन के दारान लखीम पूर कांट हुआ जहां पांच किसानों को कुचल कर मार दिया गया ये इंजन भी पूरे तरीके से फेल हो चुका है इसी इंजन में हादरस कांट, उननाव कांट, उमेश पाल कांट और अतीक अश्रफ कांट हुआ इसलिए अब सीम केजरिवाल का जहाड़ू वाला नया इंजन चाहिए जो साफ सपाई के साथ साथ जुष्टाचार को भी साफ करेगा बियरो रिपोर्ट उत्रप्रदेश